नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मागसीस माह की अमवस्या तिथी का बहुत महत्व है क्योंकि इस दिन पित्री दोसों से मुक्ती पानी के लिए महाप्रियोग किये जाते हैं तो इस अमवस्या के दिन क्या महाप्रियोग करें चले जानते हैं विस्तार से अमुवस्या के दिन कुछ खास उपाई किये जाते हैं पित्री दोस से छुटकारा पानी के लिए ताकि हर कारे जो बिगड़े हुए कारे हैं बनने लगे अगर आप पित्री दोस से पीडित हैं बनते कारे भी कर रहे हैं तो आप सिपजी को एक लोटा जल में कुसा घास डालकर अरपिक कर दें कुसा घास जब लोटे में आपका लगा रह जाए नहीं निकले तो हाथ से निकाल कर सिपलिंग पर रख दें इससे पित्री दोस समाप्त हो जाते हैं इस दिन पीपल के पेड़ पर घी का दिया लगाने का विधान है दिन में याद रखें दिन में मां लक्षमी के निमित औ और अपने हाथों से किसी सार्व्यनिक अस्थान पर लगा दें तो इससे भी पित्री सांथ रहते हैं पवित्र नदी सरौवर में स्थान करें सुरिदेव को अर्ददे इसके बाद पित्रों को एक लोटा जल में काला तिल डाल कर दरपन करें पित्रों की आत्मा की सांती के लिए आप किसी गरीब वेक्ति को भुजन करवा सकते हैं और पीपल के नीचे एक सरसों के तेल का दिया जरूर लगाईएगा पित्रों का सम्रन करें अगर पित्री दोस हो तो इस दीपक में एक चुटकी काला तिल डाल कर जलाईए और पीपल की साथ प्रिक्रमा करें इस दिन उड़द दही पूरी कर नबैद अरपन कर पूजन कर खास कर रुद्र अगनिया और ब्रहमनों का पूजन कर उनी पधारतों का सेबन करें गाय के कच्चे दूद दही सहत से सिवजी का भी सेख करें काला तिल अरपित करें तो जीवन के कस्ट मिटते हैं अब चुकी अमवस्या तिथी सनी देव की तिथी है इसलिए उनकी पूजा जरूर करनी है और इस दिन सनी देव के मंदिर में जाकर ब्लू कलर यानि नीले रंग के पुस पर पित करें काले तिल काली उड़द और कडवा तेल यानि जिसको हम सरसों तेल कहते हैं काजल और काला कड़ा कपड़ा भी अरपित करें तो जीवन के कश्ट मिठते हैं जो समस्याएं हैं वो समाथ होती है इस अमवस्या पर विसेश प्रयोग किये जाते हैं अगर आपकी आर्थिक सिती अच्छी नहीं है तब आप एक छोटा सा काम कीजिएगा घोर से घोर द्र आपती की कामना कहते हुए जमीन पर तोड़ दें अब नारियल के इन टुटे हुए टुकणों को भगवान सिवी की प्रतिमा के पास ही रख दें और राध वर वहीं रहने दें सुबह उठकर उस नारियल के टुकणों को वहां से उठा ले और घर के सबसदस्यों में बाट को खोल कर गले से बाहर से बाहर कहीं गड़ा खोद कर मिट्टी में दबा दे मुच्किले समात हो जाएगी लेकिन अगर धन की बहुत मुच्किल है तब आठ बादाम ले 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 आठ काजल की डिबी ले ले अब रात किस में उन्हें काले कपड़े में बांध कर आप धन के अस्थान या पिर आलमारी तीजोरी में बांध कर रख दें और अगले दिन उस जो आपने बांध के रखा है काले कपड़े में काजल की डिबी बदाम बहते वे जल में प्रवाहित कर दें बहता जल ना हो तो पीपल की नीचे रख दें धन की मुश्किले समाप्त हो जाएगी लेकिन अगर करजों से परिशान है तो हाथ में थोड़ा सा राई का दाना ले ले और आधी रात में अपने घर के चट पर या आंगन में अपने बाएं हाथ में लेकर एंटी क्लॉग वाइज घुमा कर तीन बार घुमा ले और थोड़े थोड़े राई दसो दिसाओं में यानि कि फिक दे जाए आपके जीवन की जो करज रूपी परिशानी है वो समाप्त हो जाएगा लेकिन आपको लगता है कि घर परिवार में बहुत मुस्किले परिशानी है आप चाहते हैं कि खुसियां आए तब ऐसे में आप पांच लाल पुस्प पांच तेल का दीपक ज अंतसास में कहा गया है कि चीटियों को अगर सक्कर मिला हुआ आटा खिलाते हैं तो आपका पाप कर्म छह होता है पुनिक कर्म उदय होता है मनोकामना पूर्ती होती है अगर आप काला तिल का दान करते हैं तो पित्रों की प्रसन्नता तो प्राप्त होती है उनको सदगती प्राप्त होती है पदब्रधी होती है इसलिए काले तिल से उनका तरपन करना चाहिए विसेश सुप फलताई है काला तिल का दान करना चाहिए और काला तिल का इस दिन चुकि दान करने का और पितर देवों को तरपन करने का विधान है आप चाहे तो पीपल के पेड में भी जल में डालकर अपित कर सकते हैं गाई को आटे में तिल मिलाकर रोटी बना कर खिलाएं तो घर परिवार में सुक्सान्ती सम्रिद्धी बढ़ता चला जाता है आपके घर के आसपास गाय होगी जरूर खिलाइए और आप पहला रोटी ही इस तरह का बनाईएगा अलग से आटा सान के अब देखिए घर के इसान कोन में यानि की पूरव उत्तर दिसा में गाय के घी से सुद्धी होता है ना उसको आप रूई की बत्ती में या लाल धागे की बत्ती विया प्रयोग कर सकते हैं घी लगा कर दिया जला दीपक में एक चावल का दाना डाल दें मालक्ष्मी को प्रसंद करने का ये महा उपा है अमोस्यातिती पर वैसे तो मालक्ष्मी और भगवान सिव दोनों की ही पूजा होगी अब सिव परिवार को और मालक्ष्म को अगर चावल की खीर बनाकर उनको भोग लगाएं और फिर प्रसाथ के रूप में खाएं तो धन संपत्ति के भंडार भरते जाएंगे कमी कभी नहीं होगी अगर किसी तरह का मानसिक टेंसन है मानसिक परिशानी है जीवन की मुस्किलें बढ़ी वी है तब ऐसे में आप काले कुटे को याद रखिए काले कुटे को एक कटोरी में या मिट्टी के पातर में दूद ले लें आप किसी चीज़ में दूद ले सकते हैं थोड़ा सा और इसमें अपनी फेस देखें जैसे आप तेल में चाया देखें और काले कुत्ते को पिलाते मानसिक परिशानी से मुक्ति मिलेगी इस दिन काल सर्फ दोस्त से निवारन के लिए भी महा प्रियोग किये जाते हैं आप तामबा का नागनागिन का जोड़ा आपको किसी भी सुनार के दुकान में मिल जाएगा चोटा सुनार के बड़ा भी दुकान मिलेगा या फिर आप चाहें तो चांदी का छोटा सा नागनागिन का जोड़ा इस अमोसे तिती पर सुगसवसनान कर ले और इस नागनागिन के जोड़ी की पूज़ा कर आप सफेद पुस्त के साथ बहते के मंदिर में जाकर सिबलिंग पर अर्पित कर दे आपको काल सर्फ दोस्त से मुक्ति मिल जाएगी अब देखिए इस दिन सिबजी की बिसेश पुजा होगी अगर पित्री दोस्त परिसान करे तब एक काम कीजिएगा सुभस वसनान करके एक लोटा जले ले जल में कुसा घ हास डाल ने द रखिये खुसा घास अब पास के किसी भी सिबजी के मंदिर में चले जारें घर में मत कीजीएगा सिबजी के मंदिर में जाकर सिबलिंग पर जो आपने जल में कुसा घास डाल मुक्ति मिल जाएगी यह तो वैसे तो इस अमस्या को आप परियोग करें यह लगातार पांच अमस्या भी आप कर सकते हैं तो पित्री दोस्ट से मुक्ति पाने के लिए महा परियोग है कहा जाता है अगर आप बिमारियों से लंबे समय से परिशान है तो सुखे कुए में दें आपकि बिमारी समाप्थ हो जाती है अब देखीए आप आटे की गोली बनाकर भगवान का नाम लेकर किसी भी तालाब नदी में जाकर यह गोल्यां मशलियों को खिरा दे तो जीवन की परिस्णिया समाप्थ हो जाती है इस अमस्या पर रात में एक बीसे इस प्व्यो कर पीपल के पेड़ के नीचे रख दे हर दीपक में एक दो दाने काला तिल या काली उड़त के डाल दीजिएगा आपकी समस्त इच्छाएं पूरी हो जाएगी तो इस अमवस्या पर पूरबोजों की त्रिप्ति के लिए तरपन जरूर करें वह प्रसंद होंगी आसिरबाद चाहते हैं लक्षमी स्थिर करना चाहते हैं तो एक छोटा सा काम कीजिएगा चावल को केसर से कलर कर लें या फिर आप हल्दी से कलर कर लें अब आपके घर में संख है अगर दक्षिन मुखी तो उसमें डालें एक घीका दिया जलाएं और मालक्षमी के सामने बैठकर ओम स् इस मंतर का खूब जब करें साम के समय अगर आप पीपल की नीचे दिया ना जला पाएं माल लेते आपके घर से दूर है आसपास नहीं है तब ऐसे में अपने घर के मुख्य दरवाजे के बाहर एक सरसों के तेल का दिया जरूर जला दीजिएगा इस दीपक में रूई की ब देल का उसमें एक चुटकी काला तिल या काली उड़त डाल दें और इसको और इसके साथ ही आपको चाहिए होगा एक बरतन में पात्र में पानी और एक पात्र में सफेद मीठाई या मीठी वस्तू अब इसको लेकर अपने घर की चट पर चले जाएं अगर चट नहीं है आ अगले दिन सुबर अगर किसी पंची ने खा लिया है तो अच्छी बात नहीं खाया है अगर आप चट पर रखते हैं तो पानी को पोधे में डालने जो मिठाई है अपने अर्पीत की है उसको किसी जानबर को खिला दें और जो दीपक है कही मिठी में दबा दें अगर आप अपने घर से बाहर निकाल के किया है तो कोई जानबर तो खाई लेगा लेकिन अगर पड़ा हुआ है तो यही प्रक्रिया वहां भी दो रही है आपके पित्री देवों की निमित्त यह चीजे है तो उनको संतुष्टी मिलेगी आप उन्हें याद कर रहे हैं और पित्री प